राधे कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मकर संक्रांति की पूजा कुछ लोग 14 जनवरी को कर रहे हैं, कुछ 15 जनवरी को कर रहे हैं। सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने के बाद मकर संक्रांति का पूजन किया जाता है और 14 जनवरी को रात को 8 बजे के बाद सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो उस हिसाब से मकर राशि का पूजन, मकर संक्रांति का पूजन 15 जनवरी को किया जाएगा। आ, वैसे आपकी इच्छा है, आप जैसे चाहे कीजिए। दोस्तों, मैं आपके पास कुछ एक ऐसी चीज़ लेकर आई हूँ जो कि हमारे देश में बहुत अधिक जिसकी मान्यता है। कुछ भी पूजा हो, पाठ हो, ये कार्य हम सब ज़रूर करते हैं दोस्तों। वही मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। आप मकर संक्रांति की पूजन के बाद में ये काम कर सकते हैं। ये काम है दीपदान का। दीपदान हमारे देश में बहुत अधिक महत्व रखता है। दीप का दान करने से हम हमारे पास आर्थिक संपन्नता आती है, सुख समृद्धि आती है, ईश्वर की कृपा प्राप्त होती है। इन सब चीज़ों के और हमारे घर के अंदर जो क्लेश कलह होता है उस सब का भी नाश होता है। तो इसके लिए मैं आज आपको मकर संक्रांति पर दीप दान के लिए बताने आई हूँ। दोस्तों, मकर संक्रांति पर दीपदान के लिए आप मिट्टी के दीपक ले लीजिए। ना हो आपके पास मिट्टी का तो पीतल का दीपक ले लीजिए, वो भी ना हो तो आटे का दीपक बना सकते हैं। तेल आपको लेना है तिल का। तिल का तेल लक्ष्मी जी को बहुत अधिक प्रिय होता है। मैं पहले भी एक बार इस बारे में बता चुकी हूँ। तो और मकर संक्रांति पर तिल के तेल का बहुत अधिक महत्व होता है, क्योंकि मकर संक्रांति पर हम तिल का सामान ही देते हैं। तिल के की ही पूजा की जाती, काले तिल या सफ़ेद तिल। तो तिल का तेल लीजिए और उसके अंदर रुई की बत्ती लेनी है आपको। रुई की बत्ती लीजिए, आप चाहें तो लंबी ले सकते हैं और आप चाहें तो गोल बत्ती ले सकते हैं। और इस तरीके से आप दीपक बनाइए और ले जाकर जहां मैं बता रही हूं उन जगहों पर उसी वक्त लेके जाइए, वहीं पे प्रज्वलित करके जला के रख दीजिए। इस तरीके से आप दीपदान कीजिए। दोस्तों, मैं काफ़ी सारी जगह के लिए बता रही हूँ, आप जितनी जगह पर भी जाकर और दीपदान कर सकते हैं उतनी जगह पर जाकर कर दीजिए। किसी भी चीज़ के लिए कोई भी वहम मत कीजिएगा कि हम वहाँ नहीं कर सके, ऐसा कुछ नहीं है। आप जहाँ जहाँ कर सकते हैं वहाँ वहाँ ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैंने आपको बता दिया है, आपको दीपक लेना है, तिल का तेल लेना है और रुई की बत्ती लेनी है। आप अपने घर में ही एक प्लेट में स्टील की थाली ले लीजिए, उसके अंदर सबसे पहले उस थाल में बीच में स्वास्तिक बनाइए।
स्वास्तिक आप सब जानते हैं, जो गणेश जी का निशान होता है वो बनाइए और लाल रंग से स्वास्तिक बनाकर उसमें थोड़े से चावल डाल दीजिए और उसके बाद आपको दीपक रखने हैं। मैं बता रही हूँ, आप जितने जला सकते हैं उतने ही दीपक उसके अंदर थाली में रख लीजिएगा और रुई की बत्ती डाल लीजिएगा और उसमें तिल का तेल डालकर रख लीजिएगा। एक बात आपको और बताऊं, मौसम ऐसा है, हवा बहुत तेज चल रही होगी, तो आप क्या कीजिए कि जो बत्तियां आप रख रहे हैं उन बत्तियों की टिप्स पर कपूर होता है, कैम्फर, उस कपूर को ऐसे हाथ से चूरा करके सबकी टिप पर लगा दीजिए। जब आप जाकर जलाएंगे वहां पर तो आसानी से जल जाएगी। अब आपको क्या करना है कि सबसे पहला जो दीपक आप जलाते हैं वो अपने घर के पूजा घर में रख दीजिए। आपके घर के पूजा घर में आप जिस भगवान की भी पूजा करते हैं या आप बाई चांस यदि पूजा आपका अलग से पूजा घर नहीं बना हुआ है तो आप अपने घर के ब्रह्म स्थान पे रख दीजिए। ब्रह्म स्थान means the centre part of your home. यदि आपके घर में पूजा घर नहीं है तो घर के ब्रह्म स्थान में उस दीपक को रख दीजिए। आपके घर, घर के ब्रह्म स्थान पर कोई चीज सामान रखा हुआ है तो उसके ऊपर जमा कर रख दीजिए और यदि वो जगह खाली है तो वहाँ एक नीचे पट्टा रख दीजिए तो पट्टे के ऊपर उस दीपक को रख दीजिए। और उसके बाद दूसरा दीपक लीजिए और तुलसी पर रख दीजिए। हम सबके घरों में तुलसी ज़रूर होती है, तो दूसरा दीपक ले जाइए और तुलसी पर ले जाकर उसको प्रज्वलित कीजिए और वहाँ रख दीजिए और तुलसी माता से प्रार्थना कीजिए कि मुझे श्री कृष्ण का साथ दो। तुलसी जी के रखने के बाद में आपको अगला दीपक रखना है अपने घर की दहलीज पर। आपके घर की देहरी पर आपको दीपक रखना है। वहाँ ले जाकर दीपक रखिए और उसको प्रज्वलित कर दीजिए। अब देहरी के बीचों बीच रखने में आते जाते किसी का पैर लगने का डर होता है, तो यदि आप घर के अंदर की तरफ खड़े हैं, if you are standing inside your home, so on your right side, आपके दाहिने तरफ, और यदि आप घर के बाहर खड़े हैं तो आपके लेफ्ट में दीपक जलाकर रख दीजिए। चौथा दीपक आपको जलाना है पितरों के नाम का। पितृ मैंने आपसे पहले भी बताया था, ईश्वर को हमने नहीं देखा पर अपने पितरों को हमने देखा है और वही हमारे लिए ईश्वर के समान हैं। तो आप अपने घर के साउथ पार्ट में चले जाइए और साउथ की तरफ मुख कीजिए और वो तिल के तेल का दीपक रखकर उसको भी प्रज्वलित कर दीजिए। तो इस तरीके से ये चार दीपक तो हो गए और ये जो चार दीपक मैंने बताए हैं अधिकतर सब लोग कर सकते हैं। इन चार दीपकों को जलाने में किसी को कोई भी परेशानी नहीं होगी। अच्छा दोस्तों, अब मैं आपको बता रही हूँ जो दीपक जो मैं बता रही हूँ, इनमें से आप जिस जगह जा सकते हैं आप जाके जला सकते हैं, उन उस जगह जाइए और दीपदान कीजिए। पांचवा दीपक आपको जाना है नदी पर, नहर पर, बहते पानी पर। अब समस्या ये है हर व्यक्ति नहीं जा सकता।
हर शहर में नदी, नहर, तालाब नहीं है। क्या किया जाए? लीजिए, आज मैं आपको इसका एक उपाय बताती हूँ। आप क्या कीजिए, आपके घर के नॉर्थ में, on the north part of your home, एक प्लेट ले लीजिए, स्टील की प्लेट ले लीजिए, चांदी की प्लेट ले लीजिए, कांसे की, पीतल की, कॉपर कॉपर की ले लीजिए, ब्रास, स्टील, सिल्वर, किसी भी चीज़ की एक प्लेट ले लीजिए। नॉर्थ में ले जाकर उस प्लेट को रखिए और उस प्लेट में थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और उस पानी के बीचों बीच दीपक रखिए जो आप घर से लेकर आए हैं, आपके घर मतलब घर में ही हैं आप, उस दीपक को उसमें रखकर उसको प्रज्वलित कर दीजिए। वो दीपक इक्वल टू जल प्रवाह हो जाएगा। वो दीपक इक्वल टू आप दीपदान जो करेंगे वो जल में हो जाएगा। आजकल हम सब हम सबको हर हर एक चीज़ अवेलेबल नहीं है, तो हर चीज़ का कोई ना कोई सॉल्यूशन होता है। नदी में दीपदान नहीं कर सकते हैं तो मैंने आपको ये एक तरीका बता दिया है, इस तरीके से आप दीपदान कीजिए। ये पांच जो दीपदान मैंने बताए हैं ये आप अपने घर के अंदर ही कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ वृक्षों के दीपदान बताती हूँ। यदि आपके घर के आसपास कोई मंदिर है तो ये जो वृक्ष मैं बता रही हूँ तकरीबन किसी न किसी मंदिर में आपको मिल ही जाते हैं। मिल नहीं जाते हैं तो कुछ वृक्ष ऐसे हैं जो हमें रोड साइड मिल जाते हैं। आप समझ ही गए होंगे मैं बात कर रही हूँ पीपल के पेड़ की और वट वृक्ष बैनियन ट्री की, बरगद का पेड़, मैं उसकी बात कर रही हूँ, पीपल के पेड़ की बात कर रही हूँ। तो ये हमें मिल ही जाते हैं अधिकतर। तो आप यहाँ भी जाइए और जैसे मैंने बताया यदि आप उस पर कपूर थोड़ा सा रख लेंगे तो बहुत तेज़ हवा चल रही है, उसके कारण वो बुझेगा नहीं, वो जल जाएंगे। तो आप पांच तो दीपक मैंने घर के बता दिए, इसके अलावा पीपल, what वृक्ष, बैनियन ट्री, अशोक, और आप एक काम और कर सकते हैं, मंदिर में ले जाकर मंदिर में रख दीजिए, शिवलिंग के पास, शिवलिंग के पास रख दीजिए। और आप हर मंदिर में जाते हैं, हर एक मंदिर में यज्ञ हवन जरूर होता है और एक कुंड होता है, हवन कुंड, तो उसके पास ले जाकर रख दीजिए। गौशाला में यदि आप जा सकते हैं तो गौशाला पे जाकर जरूर रख दीजिए। तो दोस्तों जो मैंने पांच दीपक शुरू में बताए हैं वो तो आप सब कर ही सकते हैं, तो आप सबको करना ही चाहिए। इसके अलावा आपके घर के आसपास पीपल का पेड़ है, वट वृक्ष है, अशोक का पेड़ है, आपके घर के आसपास मंदिर है तो मंदिर में जाकर शिवलिंग के पास और जो आपके कोई हवन होता है तो उसके पास दीपक जलाइए। इस तरीके से कीजिए दोस्तों और दीपदान कीजिए और उसका फल उठाइए। और तिल के तेल से यदि आप दीपदान करते हैं तो मकर संक्रांति पर तिल का वैसे ही बहुत अधिक महत्व है। इन सब जगहों पर जहाँ जहाँ मैंने बताया उन जगहों पर आप दीपदान करते हैं तो आपके घर में हर प्रकार की बरकत और समृद्धि बनी रहेगी। Okay friends, see you soon, bye.